Hi friends, welcome to Unacademy. I am Navdeep Kaur and आज हम डिस्कस करेंगे पेपर का analysis for commerce shift two. ठीक है, जो आज अभी एग्ज़ाम हुआ था उसके ऊपर हम लोग एनालिसिस डिस्कस करने वाले हैं जी। सो, आज रात को दस बजे हमारी क्लास है। इस पर्टिकुलर क्लास के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर वन के बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपके नेक्स्ट एग्जाम्स में आ सकते हैं। ठीक है, तो मेक श्योर कि बिल्कुल भी मिस नहीं करना। Nav classes, Navdeep live is unlock code, Navdeep live is unlock code. ठीक है, यस। सो आपको paper one and paper two commerce में अच्छे से पूरा ए टू जेड कंप्लीट कराती हूँ। एंड अगर आपका सब्जेक्ट कोई और है then educator अगर अवेलेबल है तो उनको भी आप साथ में देख पाएंगे। वैसे अगर आपका commerce है then paper one and paper two commerce is enough. So plus and iconics में से आप चूज़ कर सकते हैं कौन सा सब्सक्रिप्शन आप लेना चाहते हैं। आइकॉनिक में आपको और पर्सनलाइज कोच एंड ऑल की फैसिलिटी मिल जाती है और इस तरीके से आप चूज़ कर सकते हैं कि these are prices. और अगर ट्वेंटी ट्वेंटी टू के लिए प्रिपेयर करें तो बेटर है, वन ईयर का सबसे सस्ता हो जाता है। नवदीप लाइव से आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है और नया कोर्स मेरा चल रहा है। ठीक है, कुछ बच्चों ने मेरे से क्वेश्चन पूछा, ये कल आया था तो मैम रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स जो ट्वेंटी फोर सेवन काम करता है वो कौन सा है? Then it is hydro power. ठीक है, hydro power basically twenty four seven वाला है। सो, आज के पेपर का एनालिसिस कुछ इस तरीके से है कि पेपर वन मेनली ईजी ही था, डी I थोड़ा कैलकुलेटिव था, बाकी हमने टॉपिक्स डिस्कस कर लिए थे अभी अपने चैनल पे। अभी हम commerce का एनालिसिस करते हैं। डी I कुछ uh, ये आपको टोटल दिया हुआ है, उसमें से अगर मेल का निकालना है बाई चांस, मान लीजिए एग्जांपल के लिए यही क्वेश्चन है, चलो बी, ठीक है, तो अगर बी का फीमेल का निकालना है तो फीमेल कितनी है, थ्री डिवाइडेड बाय फोर, ऐसा करके आप सॉल्व कर सकते थे इसमें से। ऐसा करके ही बाकी सारे ऑप्शंस चूज कर करके प्लस करने थे। ठीक है, सो it was easy, लेकिन थोड़ा सा कैलकुलेशन था, बाकी इतना तो आप प्रैक्टिस करते हो तो हो ही जाता है। पेपर वन में क्वेश्चन पूछे गए थे सामान्य लक्षण, ज्ञान लक्षण, योगजा को इनके डिस्क्रिप्शन के साथ मैच करने को। ठीक है, तो yoga is power of yoga. So syllogism में एलिसिट मेजर और माइनर का क्वेश्चन था फ्रेंड्स, ये आज रात को टेन पी एम वाली क्लास में भी आपको करा दूंगी, तो आइएगा उसमें, तो हम डिस्कस करेंगे इसको। ठीक है, और sound is eternal but is caused, क्या साउंड कॉज होता है, तो यहाँ पे जैसे कि विरुद्ध का ऑप्शन था। And opposition, square of opposition में क्वेश्चन था कि ट्रू मैचिंग करनी है, तो अल्टीमेटली आप देख रहे हो पेपर वन में भी स्क्वायर ऑफ अपोजिशन हो गए या कोई मैथ्स का क्वेश्चन हो गए, ये आपके स्टेटमेंट्स बन के आ रहे हैं। ठीक है, तो मतलब बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी जरूरी है, तभी आपको ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे जी।
जो क्वाइन वाला क्वेश्चन था, ये क्वाइन एंड डाइस को टॉस किया और उसके पॉसिबल इवेंट बताइए। तो अगर आपको ये वाले टॉपिक पढ़ने हैं तो मेरी प्रोबेबिलिटी की क्लास है unacademy पे। unacademy पे Navdeep Kaur सर्च करके ऊपर मेरा लिंक दिया हुआ है, इस पे जाके आप फ्री क्लास वाले ऑप्शन पे जाओगे, थोड़ा पीछे पीछे जाओगे तो बेसिक टू एडवांस प्रोबेबिलिटी सिखाया हुआ है, ठीक है, जिसमें परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन समझाए हैं, तो उससे आप ये क्वेश्चंस इस टाइप के बना पाएंगे। उस कोर्स में सिर्फ एट क्लासेस हैं, आठ क्लासेस है, वो भी आठ आठ मिनट की, एट एट मिनट्स की, एंड उससे आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे। अब हम पेपर टू Commerce वाली बात करते हैं, ठीक है। हाँ, उपसला मॉडल मैं भी आज लेकर आई हूँ, will discuss, ठीक है। सो calculate करना है tax on non agriculture income. सबसे पहले अगर हमें एग्रीकल्चर इनकम का टैक्स कैलकुलेट करना होता तो कैसे कैलकुलेट करते हैं? सबसे पहले नॉन एग्रीकल्चर इनकम पे टैक्स कैलकुलेट करना चाहिए, उसके बाद नेट एग्रीकल्चर इनकम पे, इन दोनों को ही प्लस करते हैं फिर, ठीक है। Calculate tax on net agriculture income plus maximum exemption limit, जितनी भी स्लैब रेट के हिसाब से उसको प्लस करते हैं। सो, मतलब कि एग्रीकल्चर इनकम का आज क्वेश्चन आया था, ठीक है, जिसमें उसकी एग्रीकल्चर की इनकम पाँच लाख थी और नॉन एग्रीकल्चर इनकम थ्री लाख थी, ठीक है। सो यहाँ पे दो केस हो जाते हैं कि आपकी अगर non agriculture income slab rate के हिसाब से उसके ऊपर टैक्स कितना बढ़ रहा है वो प्लस एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर अगर हमें देखना है, पहले हम एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर पूरा टैक्स कैलकुलेट कर लेंगे, नेट एग्रीकल्चर इनकम के ऊपर, नॉन एग्रीकल्चर इनकम पर, इन दोनों को प्लस करेंगे। अब मैं आके एग्जांपल से समझाती हूँ तो आपको समझ में आएगा। कैलकुलेट करना है फाइनल, इन दोनों का माइनस करके क्या आ रहा है, जितना भी माइनस करके आ रहा है उसके हिसाब से फिर उसमें से रिबेट भी माइनस करनी है, उसके अंदर सरचार्ज या एजुकेशन सेस अगर लगना है तो वो लगाना है, फिर इसको कैलकुलेट किया जाता है। एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक पर्सन है और उसकी house property, agriculture income, long term capital gain, lottery, insurance, income from betting and notified bonds of NABARD, ये सब आ रहे हैं। ये क्वेश्चन है, ठीक है। अब इसके हिसाब से आप बताइए एग्रीकल्चर इनकम कितनी है। एग्रीकल्चर इनकम एक साठ है, बाकी सब कहाँ आ रहा है? बाकी सब नॉन एग्रीकल्चर इनकम में आ रहा है। तो उन सब के अकॉर्डिंग आपने इसका पहले इनकम टैक्स कैलकुलेट करना है। सो ग्रॉस टैक्स लाइबिलिटी कितनी बनती है? Income from house property three lakh fifty, long term capital gain साठ जो कि नॉर्मल रेट से होंगे। अब इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज हो गई सिक्सटी, लॉटरी और बैटिंग की आ रही है इसकी, अगर टोटल इनकम हो गई इतनी, कितनी, इन सबको प्लस करेंगे तो उसमें से क्या डिडक्शन अवेलेबल थी, क्योंकि इसने एल आई सी का इंश्योरेंस प्रीमियम भरा है तो दस हज़ार, नोटिफाइड बॉन्ड में किया है इन्वेस्ट तो फिफ्टी थाउजेंड, दो लाख तक एग्जाम्प्ट है तो टोटल सिक्सटी हो गया माइनस, उसमें से ये माइनस करेंगे तो टोटल इनकम आ गई, ठीक है, total income, gross total income आ गई।
अब स्टेप नंबर वन के अकॉर्डिंग आपने पहले कैलकुलेशन करनी है टैक्स की। नॉन एग्रीकल्चर इनकम जो कि four four lakh ten thousand और एग्रीकल्चर इनकम यानी कि एक साठ, इन सबको प्लस करके आ रहा है फिफ्टी सेवन। अब इसमें से ये देखना है कि जो लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था सिक्सटी थाउजेंड वाला, उस पर टैक्स लगता है ट्वेंटी परसेंट से, लॉटरी के ऊपर टैक्स लगता है थर्टी परसेंट से, तो इनका टैक्स पहले कैलकुलेट कर लिया। टैक्स ऑन रिमेनिंग, बाकी जग का जो हिस्सा बचा इसको छोड़ दो अभी, ये आपका स्पेशल रेट पे अगर कोई टैक्स कैलकुलेट होता है तो उनको स्पेशल रेट पे लिख दिया। बाकी का जो पोर्शन है अब इसकी इनकम के अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगा। जैसे कि हाँ जी <clears throat> paper one top था बहुत ही अच्छा, very good. So friends tax on remaining, बाकी के हिस्से पे जो बचा है टैक्स उस पर पाँच परसेंट लगेगा। इसमें से ये दोनों माइनस कर दिया ना, साठ और ये माइनस कर दिया अगर जब हमने, तो पाँच परसेंट लगेगा। और नॉन एग्रीकल्चर का छोड़ वो करके तो वो हो गया टेन लाख। और यहाँ पे टू लाख, ये कैसे लगा इसको समझो जरा। इसको ऐसे लगा कि आ, कितना आपका एग्जाम्प्ट है, फोर फिफ्टी में से थ्री लाख एग्जाम्प्ट है, मतलब क्योंकि बेसिक जो आपकी इनकम आती है वो तीन लाख आती है, ठीक है, तो तीन लाख वाला एग्जाम्प्ट है। और उसके बाद उसके ऊपर अगर जो अमाउंट है यानी कि दो लाख, ढाई लाख एग्जाम्प्ट है ना, रुको सॉरी, ढाई लाख एग्जाम्प्ट है, उसके ऊपर आया दो, उसके ऊपर आपने पाँच परसेंट कैलकुलेट किया वो दस हज़ार आया। यहाँ तक क्लियर हो गया। अब टोटल टैक्स इसका इन सबको प्लस करेंगे तो टोटल टैक्स आ गया फोर्टी थाउजेंड। यहाँ तक क्लियर हो गया फ्रेंड्स। अब हम आते हैं नेक्स्ट स्टेप पे। नेक्स्ट स्टेप पे net agriculture income plus maximum exemption limit कितनी है। अब देखो मैक्सिमम एग्जम्पशन लिमिट इंडिविजुअल के केस में टू फिफ्टी है, तो total net agriculture income one sixty given है और maximum as per slab rate two fifty है। इन दोनों को प्लस करेंगे आया फोर्टी वन, मतलब फोर लाख टेन थाउजेंड। फिर इसके ऊपर टैक्स देखेंगे जो कि ढाई को माइनस करके बाकी का जो हिस्सा बचा उसके ऊपर बन रहा है एट थाउजेंड। अब लास्ट में क्या करना है, अब लास्ट में ये करना है step number one and step number two से जो निकला इन दोनों को आपस में माइनस करना है। ये मैंने प्लस क्लास में कराया हुआ है। माइनस करके थर्टी टू थाउजेंड आ रहा है। इसके ऊपर रिबेट मिलेगी क्या? सो, रिबेट मिलेगी क्योंकि इसकी टोटल इनकम जो सेकंड स्टेप में आ रही है वो पाँच लाख से कम है, पाँच लाख तक का इनकम का मिलता है और एग्रीकल्चर इनकम अगर हटा भी दो तब भी इसकी पाँच लाख से कम है। सो, अल्टीमेटली मिलेगी इसको रिबेट एटी सेवन ए की, क्योंकि लेस देन पूरा मिल जाएगा। उसके बाद एजुकेशन सेस लगेगा चार परसेंट और टोटल टैक्स पेबल इसका आ गया ट्वेंटी थाउजेंड टू एटी। बिल्कुल इसी तरीके से जो आज का क्वेश्चन था उसको भी सॉल्व करना था। अब आज का क्वेश्चन भी कर लें सॉल्व if you want. अगर फिगर आपने मुझे सही बताई, सिर्फ दो ही चीज़ें दी थी उसमें, नॉन एग्रीकल्चर इनकम प्लस आपका क्या करना है यहाँ पर, नॉन एग्रीकल्चर इनकम, हाँ स्टेप नंबर वन पे आते हैं, प्लस नेट एग्रीकल्चर इनकम, ठीक है। नॉन एग्रीकल्चर इनकम कह रहे हो आप थ्री लाख थी और एग्रीकल्चर इनकम फाइव लाख थी, टोटल हो गई आठ लाख। ये तो बड़ा मालदा निकला, अरे बाप रे। अब इसका और कुछ तो था ही नहीं, तो सीधा स्लैब रेट से लेते हैं। आठ लाख के ऊपर ढाई लाख का एग्जाम्प्ट है, ठीक है, तो बाकी कितना बचा, ढाई के ऊपर पाँच तक, तो ढाई के ऊपर पाँच लाख तक का तो यानी कि फाइव फिफ्टी के ऊपर पड़ेगा पाँच परसेंट एजुकेशन, पाँच परसेंट टैक्स, ठीक है, पाँच लाख तक का हिस्सा हो जाएगा ये। ये कितना आ रहा है जी कैलकुलेट करके बताएं। उसके बाद थ्री लाख बचेगा, क्योंकि ये मैंने कैसे किया, मैंने एक्चुअली मन में कर दिया, पहले टू फिफ्टी तक नील है, ठीक है, उसके बाद फाइव लाख तक यानी कि टू फिफ्टी से फाइव लाख, ढाई बचा ना, उसके ऊपर पाँच परसेंट है, ठीक है। उसके बाद एक्चुअली ये टोटल पाँच लाख तक का काम हो गया, इसकी है आठ, यानी कि थ्री लाख और बचेंगे, और थ्री लाख के ऊपर कितना है, टेन परसेंटेज ये है। अच्छा, two one two five zero zero, one two five zero zero. अभी थ्री लाख के ऊपर दस परसेंट और लगेगा ना, कितनी स्लैब रेट के हिसाब से है, thirty, four two five double zero, तो इसके हिसाब से बन गया, ठीक है, यहाँ तक हो गया हमारा, क्योंकि टोटल आठ करना है ना इसलिए। अब आ जाते हैं आगे, फिर net agriculture income plus maximum exemption limit. Net agriculture income इसकी है फाइव लाख, एक दो तीन चार पाँच, प्लस मैक्सिमम एग्जाम्पशन लिमिट इसके हिसाब से वो टू फिफ्टी ही बनती है, ठीक है, तो इसका मतलब इसका हो गया seven five one two three four. अब इसके हिसाब से टैक्स लेंगे, पाँच लाख का था वही बन जाएगा, जो आपको पता ही है, पाँच लाख तक का तो वही बन जाएगा, और बाकी के तीन लाख नहीं, अब ढाई बचे इसके, इसके ऊपर टेन परसेंटेज ये आ जाएगा टू फाइव ट्रिपल ज़ीरो। ये कितना बन रहा है, ये बन रहा है आपका five double zero seven one, नहीं रुको एक मिनट, सात तीन, ठीक है, इतना बन रहा है। अब क्या करना है, अब step number one and step number two में जो भी निकला उसको आपस में माइनस करना है, जो कि है three seven five double zero. इसको माइनस करेंगे तो कितना आएगा, माइनस करके बताना, पाँच हज़ार, बस पाँच हज़ार आया, फाइव थाउजेंड इसका आया ये वाला अमाउंट, ठीक है। यहाँ तक क्लियर हो गया सबका, फाइव थाउजेंड आ गया सबको। फोर फोर्टी टू में से थर्टी सेवन माइनस करेंगे तो फाइव आ गया। आगे चलूँ, मैं हट जाती हूँ, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, फिर मैं आगे जाती हूँ वापस नेक्स्ट पेज पे। यहाँ तक का काम हो गया और हमने स्टेप नंबर थ्री भी कर लिया, जो कि हमारा आ रहा है फाइव थाउजेंड। अब क्या करना है, अब टोटल रिबेट इसको मिल रही है क्या? इसकी इनकम तो पाँच lakh non agriculture income, so खैर इसका रिबेट अभी देखना पड़ेगा, रिबेट मिलेगा कि नहीं, क्योंकि इसकी टोटल इनकम आठ लाख हो रही है, लेकिन नॉर्मल नॉन एग्रीकल्चर इनकम तीन है। अच्छा, इंक्रीज तीन लाख तक है। ऑप्शन क्या थे, सेवेंटी टू थाउजेंड ये वाले थे, अभी चेक कर लेते हैं, रिबेट का चेक करना पड़ेगा। आ, बाकी एजुकेशन सेस लगाते हैं इसमें पच्चीस हज़ार एजुकेशन सेस लगाते हैं। रिबेट अगर इसको बारह मिलेगी तो तो नील ही हो गया, रुको, क्योंकि इसकी नॉर्मल इनकम तीन लाख है ना, नील हो गया ये तो। अगर रिबेट मिलेगी इसको फिर तो नील हो गया, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स था। बाकी अगर एजुकेशन सेस लगाएंगे फिर ये आंसर आएगा नहीं, आपके ऑप्शन के हिसाब से नहीं आएगा, क्योंकि एजुकेशन सेस लगेगा एक सौ चार परसेंट, यानी कि चार परसेंट इस पर लगेगा, तो इसका मतलब दो सौ हो गया, तो फाइव ट्वेंटी बनता है, वो आएगा नहीं, फिर नील बन जाएगा, रिबेट ही मिल गई इसको, ठीक है, फिर रिबेट मिल जाएगी इसको, ये नील हो जाएगा क्योंकि इसके नॉर्मल तीन लाख है, क्योंकि उसमें भी हमने नॉर्मल को देखा था ना, इसमें भी, मतलब इतनी मेहनत करके काम खराब करा दिया, <laughs> इतनी मेहनत करी हमने, उसके बाद खाली हो गया। सो इनकम टैक्स देखते हैं, इनकम टैक्स रिटर्न कौन सी भरेगा? If agriculture income of the assessee is up to five thousand, disclose करना agriculture income I T R number one पे। अगर उसकी एग्रीकल्चर इनकम फाइव थाउजेंड से ज़्यादा हो रहा है तो फिर ये सिक्सटी ईयर ओल्ड थे यार, ये पहले बोला था ना, पूरे कैलकुलेशन करा दिया, अब करो साठ साल के ओल्ड थे तो फिर तो वैसे ही उनका वो हट गया वहाँ पे। अच्छा, so I T R two, I T R two में कब जाएगा? जब फाइव थाउजेंड अबव है। इनके क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये कौन सी वाली I T R भर सकते हैं? ये I T R to भरेंगे अगर ये बाई चांस नेक्स्ट क्लास में क्वेश्चन आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, बाकी आ, हम देखते हैं बाइनोमियल डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर क्वेश्चन था। सो मीन निकाला था एन इंटू पी करके, वेरिएंस निकाला था N into P into Q, ऐसा करके निकाला था वेरिएंस।
और ये देखो मैंने हर जगह आपको दिया हुआ है, और सुबह वाली क्लास अगर किसी ने एनालिसिस देखा था मेरा, वहाँ पर भी मैंने सुबह भी ये वाली स्लाइड दिखाई थी, याद है आपको। तो नाफ्ता को सक्सेसर मतलब इसके बाद आया U S M C A, और यहाँ से क्वेश्चन आया था, देख लो, ठीक है। ट्रांसपैसिफिक, बाकी तो खैर पूरी स्लाइड आप देख ही लेना। ये क्वेश्चन सुबह आया था ना कि किसमें कितनी कंट्री, कौन कौन सी कंट्रीज है, अभी आया कि कौन सा वाला है। अभी यू शेप वाला आया था, तो ट्रेडिशनल कॉस्ट का सारे यू शेप हैं, ठीक है। और लॉन्ग रन जो होता है वो शॉर्ट रन के कैप बन के आता है। जो मॉडर्न थ्योरी है कॉस्ट कर्व्स की, उसके अंदर शॉर्ट रन कॉस्ट कर्व में जो आपका शॉर्ट रन एम सी होता है, मार्जिनल कॉस्ट, वो सॉसर शेप का होता है, कुछ इस तरीके की इसकी सॉस वाली शॉप <laughs> सॉसर, एक्चुअली सॉसर ये वाली शेप होती है ऐसे करके, ठीक है, सॉसर शेप का होता है, सॉसर शेप होती है ऐसी, ऐसे करके ऐसे जा रहा है, ठीक है, ये वाला। And modern theory cost curves की अगर हम देखेंगे तो एवरेज कॉस्ट कर्व आपका कैसा होता है, एल शेप का या फिर इन्वर्टेड जे जे शेप का होता है, ये वाला L M C and L A C long में। ऐसा क्यों होता है? Because of technology और because of innovations. जो कंपनीज होती है उनको अगर डिसइकोनॉमीज, सुनो ये ध्यान से, ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, यू शेप क्यों होता है? U shape because of diseconomies होता है। यहाँ पे आपकी कॉस्ट गिर रही है, गिर रही है, गिर रही है, लेकिन आप एक लेवल के आगे प्रोड्यूस करना चाहोगे तो फिर क्या हो जाएगा, फिर रिसोर्सेज कम होते हैं, इस वजह से वो कॉस्ट फिर बढ़ने लग जाती है। ये तो थी पुरानी थ्योरी, ओल्ड थ्योरी, लेकिन अब न्यू थ्योरीज में क्या है, मैं डब्ल्यू सारे क्वेश्चन लेके आई हूँ भी, पढ़ो तो सही। न्यू में ये है कि कॉस्ट को गिराने में कंपनी हमेशा सक्षम हो जाती है और उसकी डिसइकोनॉमिक्स को अवॉइड ही कर देती है, क्योंकि वो न्यू इनोवेशन, न्यू प्रोडक्ट लेकर आती रहती है, तो इस वजह से कंपनी डिसइकोनॉमिक्स में नहीं जाती। तो ये आपके मॉडर्न थ्योरीज हैं। सो, देखो लर्नर्स की टेस्टिमोनी आज काफ़ी अच्छा रहा and I am so happy from my plus learners and free learners. So साथ में देख लिया करो भाई। अब आते हैं, ये क्वेश्चन था, राज की सैलरी बीस परसेंट है, अगर इंक्रीज हो जाती है और टैक्स उसका दस टेन परसेंट से, तो फिर टोटल टैक्स परसेंटेज कितनी होगी? तो मतलब कुछ ऐसा क्वेश्चन था। कैडबरी और नेस्ले की यहाँ पे एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटेजी में एग्जाम्पल्स दिए थे, तो उनको थोड़ा मैच करना था, उनका निकालना था। सीरीज थी जिसमें अल्टरनेट करके ऐड करके आपका आंसर आ रहा था। रिस और डेटा इंटरप्रिटेशन में ए बी ई के एम्प्लॉयज़ की परसेंटेज निकाली थी, वो मैंने डी I आपको दिखा ही दिया था। ई ओ क्यू का एक क्वेश्चन आया था, ई ओ क्यू भी रिवाइज हो गया था हमारा, कल भी मैंने कराया है, ठीक है।
हाँ, कुछ कह रहे हैं कि जैसे वो वाला इशू ज़रूर आया कि किसी का माउस नहीं चल रहा है सेंटर में, वो वाले इशू ज़रूर आए हैं बच्चों को। चलो, your plus learner, thank you so much. And paper was easy, sequence based question ज़्यादा थे। सीक्वेंस में क्या होता है कि सोचना पड़ता है, तो नेक्स्ट टाइम अगर आपका एग्जाम है तो अगर पेपर टू में सीक्वेंस वाले क्वेश्चन आ रहे हैं तो मेक श्योर कि आप वो सारा टाइम ना बचा के चलें और आप पूरे तीन घंटे में फुल पेपर करके थोड़ा सा आपके पास एक्स्ट्रा टाइम भी बचे, जिससे आपको इतनी लेंदी वाला ना लगे। अपनी स्पीड बढ़ाओ, स्पीड। न्यूमेरिकल ओनली एक या दो ही लग रहे थे इनको। इनकम टैक्स वाला जैसे बता दी मैंने, दो आर सी थी Commerce में, कोविड के ऊपर थी एक और एक मैनेजमेंट के ऊपर थी। फॉर्मूले को मैच ही करना था। बाइनोमियल का क्वेश्चन फॉर्मूला आया था, बाइनोमियल का फॉर्मूला आया था। और A T E A T G ये पिछली बार ट्वेंटी ट्वेंटी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में भी आया था, मैं लेके आई हूँ आज, रुको। ये क्या कहता है, ये वाला क्वेश्चन डिटो मैंने कराया हुआ था, same exactly same. Thirty two hundred unit yearly demand है, अगर यूनिट की कॉस्ट है six rupees, twenty five percent उसकी वो ईयरली डिमांड है। एग्जैक्टली सेम फ्रेंड्स, आपको याद है ये क्वेश्चन मैंने कब कराया था? दो दिन पहले मैंने जब यूट्यूब पे आपका लिया है, क्या किया मैंने यूट्यूब पे, एग्जैक्टली सेम डिजिट्स भी चेंज नहीं है। रिवीजन क्लास ली थी, revision class last minute revision वाली क्लास में चेक करो, एग्जैक्टली डिजिट भी सेम। तो क्या होगा, thirty two hundred into one fifty into two और सिक्स का ट्वेंटी फाइव परसेंटेज, इसको आपने रूट करना था and then it will be your answer. ठीक है, अगर ये मल्ट, हाँ वैसे बिल्कुल आंसर याद है सबको क्योंकि ये प्रीवियस ईयर में भी आ चुका है और मैंने भी कराया है आपको, बिल्कुल याद है, वो तो डिटो डिजिट भी सेम है। डब्ल्यू टी ओ के फंड असेंडिंग ऑर्डर में बता पूछते थे, मैं अभी लेके आई हूँ क्वेश्चन। ठीक है, डोमिनेटेड बाय डेवलप्ड कंट्रीज, ये वाला ऑप्शन था। हाँ बताओ, इसमें ऐसे ऑप्शन थे तो इसका सीक्वेंस हो गया, जैसे कि ज़्यादातर डब्ल्यू टी ओ के जो फंड है सबसे ज़्यादा प्रोवाइड कराते हैं, डोमिनेट करते हैं कौन, डेवलप कंट्रीज, जैसे कि यू एस, यू के, जर्मनी, या कह सकते हैं U S, U K, Russia, Germany, Belgium. ठीक है, तो ये इसका सीक्वेंस बन जाता है अगर ये क्वेश्चन था तो। ठीक है, वो तो पी वाई क्यू ही है। मैनेजमेंट रूल से आया था कि क्या फ़ायदे होते हैं। गुडविल कैलकुलेट करनी थी, फाइव ईयर का डाटा दिया हुआ था, उसके हिसाब से गुडविल को कैलकुलेट करना था। इलास्टिसिटी इंक्रीजिंग या डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगानी थी, तो ये तो ये मैंने कल भी कराया था और आज भी कराया बच्चों को इकोनॉमिक्स की क्लास में। बताओ जी, ये ये प्रीवियस ईयर ट्वेंटी ट्वेंटी में भी आया था, मेरी बुक में भी दिया हुआ है। तो सबसे पहले अगर इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगानी थी या या चलो हम इंक्रीजिंग में लगा लेते हैं। सो, सबसे ज़्यादा इनइलास्टिक है ना, तो यहाँ पे मोनोपोली आ जाएगा, फिर मोनोपोलिस्टिक आ जाएगा, फिर उसके बाद ओलिगोपोली आ जाएगा। अच्छा, मोनोपोलिस्टिक से पहले मोनोपोली के बाद डुओपोली आ जाएगा, ठीक है। फिर लास्ट में क्या आ जाएगा, परफेक्ट कंपटीशन। इसकी परफेक्टली ज़्यादा इलास्टिक होती है ना, इसलिए लास्ट में आएगा परफेक्ट कंपटीशन। तो this must be your sequence, ठीक है। आपने एग्रीकल्चर का फाइव परसेंट और ट्वेंटी परसेंट लगेगा, आपने टेन परसेंट, अच्छा ट्वेंटी परसेंट लगेगा मनीषा। अच्छा सेकंड वाली स्लैब फाइव परसेंट के बाद सीधा ट्वेंटी परसेंट है, तो ट्वेंटी परसेंट लगेगा, है ना, ठीक है। तो एक बार ट्वेंटी परसेंट से कैलकुलेट करना जरा, ऑप्शन में से बनता है कोई, ठीक है जी। ट्वेंटी परसेंट से कैलकुलेट करना, पहले पाँच परसेंट है उसके बाद सेकंड वाली ट्वेंटी है। अरे वो बच्चों ने मेरे को बाद में बताया है कि सिक्सटी प्लस है वो एज, वो पहले था तो उस हिसाब से भी देख लेते हैं। एक व्यक्ति की, हाँ ये वाली एग्रीकल्चर ना थ्री लैक्स, ये बताया ही नहीं कि यहाँ पे सिक्सटी प्लस दिया था कि नहीं। हाँ ये मैंने सुबह कराया था आपको, कल कराया था। नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के characteristics, non banking financial company के करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं, रिवीजन क्लास में हमने कल किया था। और चलो जल्दी से डिडक्शन रिवाइज करते हैं। एटी में किसका है, एटी you में कि you are going मतलब डिसेबल पर्सन को मिल रहा है अपनी डिसीज़ के लिए, अपनी डिसीज के लिए, पर्सन विद डिसेबिलिटी अपनी खुद की, यू मतलब खुद डिसेबिलिटी के लिए यहाँ पे डिडक्शन मिलती है। सीवियर डिसेबिलिटी एट्टी परसेंट से ज़्यादा है तो एक लाख पच्चीस। एटी ई में क्या है, पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट, अगर हायर एजुकेशन का लोन है तो उसके लिए मिलता है पेमेंट ऑफ इंटरेस्ट। यहाँ क्वेश्चन ये पूछ लेता है इंडिविजुअल के लिए कि किसके लिए। एंड ई ई ए किसके लिए थी, ई ई ए को इंक्रीज कर दिया गया है, ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक ही थी। तो खैर interest payable individual not eligible claim deduction under E E E, जो ई में एलिजिबल नहीं है तो वो यहाँ पर आ जाएगा। और ई ई बी में कौन सी है, financial institution, loan taken by individual from any financial institution during the period, twenty three तक इसको एक्सटेंड कर दिया दो हज़ार तेईस तक। इलेक्ट्रिक व्हीकल, इलेक्ट्रिक व्हीकल का है ये, ठीक है, ई ई बी इलेक्ट्रिक व्हीकल का है। जी के अंदर कंट्रीब्यूशंस आपको पता है कि कौन से होते हैं, इसमें mode of payment donation made in cash exceed ten thousand, पहले था, अभी दो थाउजेंड हो गया, अभी टू थाउजेंड हो गया, ये भी क्वेश्चन आता है। अब कितना हो गया, टू थाउजेंड, टेन थाउजेंड पहले था, दो हज़ार से ज़्यादा आप डोनेशन नहीं कर सकते कैश में। और हंड्रेड परसेंट डिडक्शन के अंदर अभी कोरोना भी ऐड हो गया है इसके अंदर, Prime Minister National Relief Fund के अंदर कोविड से रिलेटेड अगर हम देखते हैं तो वो भी ऐड हो गया है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिलेगी। बाकी ज़्यादातर ट्रिक यही है कि नेशनल नाम से हैं ये सारे के सारे, ठीक है।
एंड uh, उसके बाद आते हैं कुछ fifty percent deduction without any qualifying limit, वो J N Jawaharlal Nehru memorial, prime minister drought relief fund memorial and Rajiv Gandhi foundation. इसमें डोनेशन कितनी एलिजिबल है? हंड्रेड परसेंट, लेकिन इसकी लिमिट है। लिमिट में क्या है मैम? ये सब पढ़ा हुआ है, रिसर्च एप्टीट्यूड, ऑन्टोलॉजी, रियलोजी, हाँ रियलिज्म, हाँ तो वो वाला भी आना चाहिए आप। ओके सो फ्रेंड्स, इसके अंदर क्या है, hundred percent deduction subject to ten percent of adjusted gross income. तो इसमें ऐसा देखना है कि ये वाली डिडक्शन अगर आप मान लीजिए आपकी ग्रॉस टोटल इनकम है सात लाख और उसका टेन परसेंटेज आता है सत्तर, तो इस तक मिल सकती है। अगर आपने इससे ज़्यादा दिया है इवन then आपको ये सब्जेक्ट टू है, इससे ज़्यादा डिडक्शन नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है हंड्रेड परसेंट, अगर इससे कम है तो पूरा, नहीं तो इस तक ऐसा। सो, यहाँ पे कुछ इस तरीके की अथॉरिटीज़ हैं एंड यहाँ पे fifty percent with ten percent adjusted gross income का सब्जेक्ट टू कर दिया। एडजस्टेड टोटल इनकम कैसे आएगी वो हमने डिस्कस कर लिया, exempt long term capital gains, मतलब इस तरीके से एडजस्ट करना पड़ेगा। एडजस्टेड टोटल इनकम कैसे आएगी, इनको दोबारा से इनको लेस करना है, इनको माइनस करना है और फिर जो बाद में आएगा रिजल्ट उसमें से करना है। सेक्शन जीजीए वाली किसको मिलेगी डोनेशन? अगर आपने कोई साइंटिफिक रिसर्च रूरल डेवलपमेंट के लिए दिया है तो उसके साथ मैच करना था आपको। रिसर्च uh, एसोसिएशन जो कि साइंटिफिक रिसर्च के लिए काम कर रही है। अच्छा ये क्वेश्चन आया था ना, ये सुबह भी आया था, section thirty five one three वाला, section thirty five one two वाला। अच्छा ये सुबह वाला भी क्वेश्चन है कि ये किसके लिए, साइंटिफिक रिसर्च वगैरह के लिए, ये मॉर्निंग में भी आया था। अभी जीजी कौन सी है, rent paid, G G is for rent paid, अगर आपने रेंट पे किया है, सेल्फ एम्प्लॉय है, सैलरीड है तब, ठीक है। तो ये सब एग्जम्पशंस है। जीजीबी किसके लिए है, आ, किसी पॉलिटिकल पार्टी को कंट्रीब्यूट किया है तो। जीजीसी किसके लिए है, political party, electoral party, trust को अगर कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूट किया तो ये कंपनी के लिए या ऑल एस एस सी के लिए है। उपसला मॉडल आप बार बार पूछ रहे हो, तो उपसला मॉडल इंटरनेशनल बिजनेस का मॉडल है जिसके अंदर स्टेजेस हैं। No regular export activity, company सिर्फ डोमेस्टिक में प्रोड्यूस कर रही है, फिर उसके बाद वो एक्सपोर्ट करती है इंडिपेंडेंट रिप्रेजेंटेटिव के साथ, उसके बाद वो फॉरेन सेल सब्सिडरी खोल देती है और फिर खुद एफ डी आई लगा देती है जाकर। इस तरीके से एक कंट्री से पूरी सारी की सारी कंट्रीज तक अब वो चली जाती है, तो उसको बोलते हैं उपसला मॉडल। सुबह भी बता दिया था ऑरली, लेकिन नहीं, तुम्हें नोट्स देखने हैं, ठीक है। तो एक कंट्री पूरा, फिर ऐसे ही दूसरी कंट्री, तीसरी कंट्री, पूरा वर्ल्ड में ये छा जाती है। इसको कहते हैं कि इंटरनेशनलाइजेशन कैसे होगा।
ठीक है। इसके साथ एक और मॉडल है जो कि ट्रांजैक्शनल कॉस्ट एनालिसिस है, और ये वाला मॉडल फ्रेंड्स मैं आपको unacademy पे स्पेशल क्लास में भी करा चुकी हूँ जब मैं commerce की रिवीजन ले रही थी इंटरनेशनल बिजनेस की। सो transaction वाले में हमारे जो इंटरनल में इंडिया इंडिया में मान लो डोमेस्टिक कंट्री में जितनी कॉस्ट आ रही है, अगर हम एक्सटर्नल बाहर की कंट्री में भी उतनी ही कॉस्ट तक कम कर लें तो फिर हम नेक्स्ट कंट्री में जाते हैं, फिर नेक्स्ट कंट्री में, मतलब कॉस्ट को बैलेंस करते हैं यहाँ पर, ठीक है। So ex ante and ex post cost हमारे इक्वल होनी चाहिए डोमेस्टिक के बराबर। सो, ये क्वेश्चन सुबह आया था तो ध्यान दो कि थर्टी फाइव वन वन के अंदर साइंटिफिक रिसर्च का रिवेन्यू एक्सपेंडिचर आएगा जी, थर्टी फाइव वन फोर में कैपिटल एक्सपेंडिचर आएगा अगर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रहे हो साइंटिफिक रिसर्च में। Is this clear? ये मैच करने को आया था। और थर्टी वन टू के अंदर अगर रिसर्च एसोसिएशन यूनिवर्सिटी में अगर आप कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तब, अभी हंड्रेड परसेंट है, इसके कोई लिमिट के याद करने की जरूरत नहीं है, सारे हंड्रेड परसेंट हो गए हैं। और आई आई ए के अंदर साइंटिफिक रिसर्च किसके लिए, कंट्रीब्यूट अप्रूव्ड कंपनी, कंपनी को दे रहे हैं, तो एक यूनिवर्सिटी को है, एक जनरल रिसर्च है और एक कंपनी को दे रहे हैं। Approved research association university college को किसके लिए, स्टैटिस्टिकल रिसर्च। अब यहाँ पे पहले साइंटिफिक थी सारी, अभी स्टैटिस्टिकल रिसर्च आ गई, तो वो थर्टी वन वन थ्री में है, ठीक है। तो ऐसा करके आपकी हो जाएंगी। थर्टी वन वन फोर में कैपिटल एक्सपेंडिचर मैंने बता दिया, बस यही आई थी, बाकी सब कुछ मैंने बुक में दे ही रखा है, ठीक है। एग्जाम अच्छा हुआ, चलो। सो, अभी मिलते हैं रात को दस बजे, मेरी लिंक पे क्लिक करो, मेरी प्रोफाइल में आओ, ठीक है, उसमें स्पेशल क्लास में क्लिक करके आज की क्लास को एनरोल कर लो। और हमारा नवदीप लाइव कोड है, नवदीप लाइव कोड है जिससे आप अनलॉक कर सकते हैं फ्री क्लास को रात को दस बजे है, ठीक है। So dream, believe, act and achieve, all the best for your J R F. मिलते हैं रात को दस बजे, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करते हैं पेपर वन के लिए। अभी सारे डाउट तो क्लियर हो ही गए, ठीक है जी। Thank you and all the best for your J R F. सबको अपने आप को प्रूव करके दिखाना है, ठीक है। Dream, believe, act and achieve, let's crack it.